नमस्कार, आपके साथ मैं हूँ रेशम खान और स्वागत है आप सभी का n27news में। bsp ने गुरुवार की सुबह लोकसभा चुनाव के लिए अपने दो उम्मीदवारों के नाम का ऐलान कर दिया है। bsp ने इस लिस्ट में कुशीनगर और देवरिया सीट पर अपने उम्मीदवार के नाम का ऐलान किया है और इस लिस्ट के सामने आते ही स्वामी प्रसाद मौर्य को बड़ा झटका लगा है, क्योंकि बीते कई दिनों से उनके bsp के साथ जाने और कुशीनगर से उम्मीदवार बनाए जाने की चर्चाएं थी। दरअसल कुछ दिनों से स्वामी प्रसाद मौर्य की पार्टी राष्ट्रीय शोषित समाज पार्टी और bsp के बीच गठबंधन की अटकलें लगाई जा रही थी, लेकिन गुरुवार को जब bsp ने अपने दो उम्मीदवारों के नाम का ऐलान किया तो इन अटकलों पर विराम लग गया। हालांकि इससे पहले मंगलवार को ही स्वामी प्रसाद मौर्य ने ऐलान कर दिया था कि वे कुशीनगर सीट से 9 मई को नामांकन दाखिल करेंगे। bsp ने अपनी दूसरी लिस्ट में दो उम्मीदवारों के नाम का ऐलान किया है और पार्टी ने कुशीनगर सीट से शुभ नारायण चौहान और देवरिया सीट से संदेश यादव उर्फ मिस्टर को अपना उम्मीदवार बनाया है। हालांकि india गठबंधन और एनडीए ने इन दोनों ही सीटों पर पहले ही उम्मीदवारों के नाम का ऐलान कर दिया है। और वही गौरतलब है कि bjp ने कुशीनगर सीट से विजय दुबे को अपना उम्मीदवार बनाया है और विजय दुबे ने इस सीट से अपना नामांकन भी कर दिया है, जबकि दूसरी ओर india गठबंधन के तहत समाजवादी पार्टी के टिकट पर कुशीनगर सीट से अजय प्रताप सिंह उर्फ पिंटू सेठवार चुनाव लड़ रहे हैं, जबकि देवरिया सीट से bjp ने शशांक मणि त्रिपाठी को अपना उम्मीदवार बनाया है। वहीं दूसरी ओर india गठबंधन के तहत कांग्रेस के टिकट पर अखिलेश प्रताप सिंह चुनाव लड़ रहे हैं और इन दोनों ही सीटों पर सातवें और अंतिम चरण में चुनाव होगा और इस चरण के तहत 1 जून को वोट डाले जाएंगे। तो अभी के लिए इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे n27news।
आप देख रहे हैं n27news, पकड़ हर खबर पर।